Welcome back to Eklavya Study Point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी class 12th की इंग्लिश से जो आपकी flamingo Book है और जो उसका एट्थ चैप्टर है going places, उसकी इजी एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं बेस्ट नोट्स के साथ। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, अपना मैसेज आप मुझ तक पहुँचा सकते हैं। यूज़र नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने लिखा ही हुआ है। और अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो class 12 E S P new group search मार के आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर बात करें नोट्स की तो जितने भी वीडियो में आपको नोट्स दिए जाते हैं, जो पढ़ाए जाते हैं, वो आपको हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल करवा दिए जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Eklavya study point dot com. तो वेबसाइट को आप विजिट करके सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स को आसानी से पढ़ सकते हैं। तो introduction के साथ हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने चैप्टर को। So in this story, chapter का नाम है भाई going places. So Barton explores the theme of adolescent fantasizing and hero worship through the character of Sophie. So जो एक हमारी एडोलसेंस की जो एज होती है, जो युवापन होता है, ठीक है, 18 साल 17 साल की जो एज होती है, इसमें एक यहाँ पे चैप्टर में कैरेक्टर है लड़की जिसका नाम है सोफी। वो किस तरीके से दिन में ही सपनों में खोई रहती है, एक फुटबॉल प्लेयर के सपनों में, और जो कि एक यंग गर्ल है, एक टीनेज गर्ल है, एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से है, ठीक है। और सोफी एक डे ड्रीमर है। डे ड्रीमर का मतलब होता है दिन में सपने देखने वाली लड़की। So her family and friends try to stop her day dreaming. वो इसके जो आसपास जितने भी इसके दोस्त हैं, इसकी फैमिली वाले हैं, वो कहते हैं भाई दिन में सपने मत देखो, लगातार वो कहते रहते हैं, लेकिन वो तो हवा में महल बनाती रहती है, यानी कि डे ड्रीमर वो है। When reality hits her, all her dreams appear to be shattered. और जब उसको सच्चाई पता चल जाती है तो उसके सारे सपने टूट जाते हैं। The author has thus emphasized the aspirations and ideals of the modern young generation at the same time highlights the pain of unfulfilled promises and unrealized dreams. कैसे यहाँ पे जो मॉडर्न यंग जनरेशन के लोग हैं उनके सपने अधूरे रह जाते हैं, ये सब बताया गया है। कैरेक्टर्स की बात करते हैं कौन-कौन है इस चैप्टर में। एक तो सोफी है जिसके बारे में आप जान ही चुके हो, सपने देखती है भाई वो। और दूसरी जेंसी। जेंसी सोफी की बहुत करीबी दोस्त है और वो जानती है कि उसका स्टेटस कैसा है, but she is a gossip monger according to Sophie. Sophie ऐसा मानती है कि जेंसी जो है वो गॉसिप्स करती रहती है, इधर उधर बातें पहुंचाती है। फिर है डैनी कैसी। डैनी कैसी कौन है? एक टैलेंटेड फुटबॉल प्लेयर हैं, एक लोकल हीरो हैं और सोफी के आइडल हैं, यानी कि सोफी हमेशा सपनों में उन्हीं को ही देखती है, डैनी कैसी को। फिर है जियोफ। जियोफ जो है एक हार्ड वर्किंग एल्डर ब्रदर है सोफी का और जो कि स्पोर्ट्स में काफी इंटरेस्ट रखता है। ओके, आगे देखते हैं क्या है। सोफीज फादर। सोफी के जो पापा हैं वो काफी हार्ड वर्किंग है, काफी प्रैक्टिकल हैं, अपनी फैमिली को काफी अच्छी फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाते हैं, तो ये सब हो जाएगा। अब अगला टॉपिक है हमारा डे ड्रीमिंग गर्ल सोफी, दिन में सपने देखने वाली लड़की Sophie. So Sophie is returning from home from school accompanied by her friend Jancy. Sophie अपने स्कूल से वापस आती है, उसके साथ उसकी फ्रेंड जेंसी होती है। She tells Jancy that she Dreams of owning a boutique after leaving school. वो जेंसी को कहती है कि मैं ऐसा सपना देख रही हूँ कि मेरा खुद का अपना एक बुटीक खरीदूंगी स्कूल के बाद। Jancy who is not a dreamer like her, Jancy जो है वो सपने नहीं देखती उसकी तरह। Tries to reason that such a thing requires lot of money. वो कहते हैं भाई प्रैक्टिकल रहो, अपना जो है सपना सपना ही रखो, आपकी हालत देखो, आप एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हो, कहाँ से बुटीक खोलोगे, पैसा चाहिए भाई। Sophie replies that she would become a manager till then and save the money needed for the boutique. वो कहती है मैं जब तक मैनेजर के तौर पर काम करूंगी और जो पैसा होगा उससे बुटीक खोलूंगी। Jancy again contradicts her childish dreams. Jancy दोबारा कहती है भाई ये बचकाने सपने ना देखो, ऐसा कोई भी तुम्हें सीधा जाके मैनेजर बनाएगा नहीं। सोफी लेकिन फिर भी अपने बुटीक के सपने देखती रहती है और कहती है कि ये मेरी पूरी सिटी का सबसे बढ़िया बुटीक होने वाला है। तो सोफी की तो आप कहानी समझ ही रहे हैं किस तरीके से चलती है। आगे है Jancy knows, Jancy knows that they both are destined to work in the biscuit factory. भाई जेंसी को भी पता है, सोफी को भी पता है, हम दोनों को काम तो बिस्कुट की फैक्ट्री में ही करना है। She is quite practical and is aware of the realities of life. और जेंसी जो है वो सपनों में नहीं रहती, उसको प्रैक्टिकल चीजें पता है, अपनी जिंदगी की सच्चाई पता है कि वो कितने हवा में है। She wishes that Sophie too comes down to reality. वो कहती है कि काश सोफी जो इतने सपने देख रही है उसको भी सच जल्दी पता चल जाए। But this doesn't bother Sophie. पर सोफी को कोई भाई फर्क ही नहीं पड़ता। वो quite suddenly says that she would then become an actress. और वो सोफी फिर कह देती है मेरे को तो भाई एक्ट्रेस बनना है। As actresses do not work full time, she would be able to manage her boutique as well. वो कहती है एक्ट्रेस सारा दिन थोड़ी काम करती है, जब मैं वापस आऊंगी तो अपना मैनेजर का काम संभालूंगी। भाई जो ये जेंसी इतनी एडवाइस करती है, सब कुछ बताती है, पर सोफी को कोई जूं नहीं रेंगती। वो कहती है मैं एक्ट्रेस भी बनूंगी, फैशन डिजाइनर भी बनूंगी, फैशन डिजाइनिंग करूंगी, मैनेजर भी बनूंगी, ये सब चलता है। सोफी की फैमिली की बात कर लेते हैं कैसी है। While Sophie is entering her house talking about money, Sophie आती है तो पैसों के बारे में बात करती है। Jancy retorts by saying that if she ever manages to get some money she should buy a decent house first. Jancy कहती है भाई अगर पैसे जुड़ गए ना भविष्य में तो एक अच्छा घर खरीदिए। हर लिटिल ब्रदर डेरेक, ठीक है, उसका छोटा भाई है डेरेक, जो कि कहता है she thinks money grows on trees. और वो कहता है कि सोफी को तो लगता है भाई पैसा पेड़ों पे उगता है। Sophie's mother sighs at her daughter's fantasies. और सोफी की मदर भी गुस्सा करती है, यार इतनी क्या फैंटेसीज होनी। Sophie notices her mother bending over the sink. Her back has become somewhat bowed with the burden of household work. Sophie अपनी मदर को देखती है जब वो झुकती हैं सिंक के उधर, तो उसको दिखता है कि ये जो बर्डन है घर के काम का, उसकी वजह से उनकी जो बैक है वो भी झुक चुकी है। Their small house is steamy from the stove and dirty dishes are piled up in the corner. घर काफी छोटा सा है, बदबूदार सा उनका किचन है, वहां पे डर्टी जो बर्तन होते हैं वो पड़े रहते हैं, स्टोव्स पड़े रहते हैं। So Sophie feels a tightening in her throat and goes to look for her brother Geoff. और वो काफी सोफी को भाई भावुक फील होता है। और उसके बाद सो जोफी, सोफी जो है अपने भाई जॉफ के पास जाती है उसका ध्यान रखने। फिर आगे क्या होता है, जॉफ के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि वो कौन था। So Geoff is tinkering with a part of his motorcycle in the next room. कुछ ना कुछ अपने मोटरसाइकिल के पार्ट के साथ वो कर रहा था। He has been out of school for almost 3 years. उसके स्कूल को खत्म हुए 3 साल हो चुके थे। And now works as an apprentice, apprentice mechanic, और एक मैकेनिक के तौर पे काम करता है। Sophie ponders over the areas of his life about which he has never spoken. और आगे फिर क्या होता है, Geoff is almost a grown up now. Geoff बड़ा हो चुका है and he has developed a habit of speaking less, लेकिन उसकी एक आदत है वो बहुत कम बोलता है। Sophie is jealous of his silence. Sophie कहती है तुम इतना शांत क्यों रहते हो। Geoff's world remains a fascination for her simply because it is unknown to her. और वो कहती है कि मतलब इतना कोई कैसे शांत रह सकता है। She longs to know him, वो चाहती है अपने भाई को और जानना। She wishes to be admitted more closely into her brother's affections, hoping that someday he might take her along with him to the unknown places and in his mind that have so far remained out of her reach. वो लोग सोचती है कि मेरा भाई मुझे कभी बताएगा अपने बारे में सब कुछ। Her father forbids it and she also thinks that Geoff considers her too young. और उसको ऐसा लगता है सोफी को कि ऐसा तो नहीं है जियोफ भैया ये सोचते हो कि मैं बहुत छोटी हूँ, तो इसलिए वो कुछ शेयर ही नहीं करते। आगे है however she feels that she would be comfortable there in the outside world. She dreams of riding behind Geoff on his motorcycle. और उसको सपना, अ, भी आता है कि वो अपने भाई के मोटरसाइकिल के पीछे बैठ के राइड कर रही है। वो चाहती है किसी दिन वो बाहरी दुनिया को देखे। अगला टॉपिक है डैनी कैसी। डैनी कैसी कौन है? एक बहुत टैलेंटेड फुटबॉल प्लेयर हैं। सोफी अपने भाई जियोफ को बताती है कि वो डैनी कैसी से मिली, जो कि एक आयरिश स्पोर्ट्स स्टार हैं, ठीक है, फुटबॉल के। So Geoff knows that she is a hopeless dreamer and so he doesn't believe her. और जियोफ कहता है भाई सपने तो ये देखती है, ऐसे ही कुछ बड़बड़ा रही होगी। She says that, uh, she met with, uh, uh, she says that she met him while window shopping at the Royce. और वो कहती है कि मैं शॉपिंग के दौरान उससे मिली। Sophie describes her meeting with Casey, और वो अपनी जो मीटिंग हुई वो बताती है अपने भाई को। She makes Geoff promise not to tell anybody about the meeting. और वो कहती है जियोफ आप पहले प्रॉमिस करिए आप किसी को भी इस मीटिंग के बारे में नहीं बताएँगे। Her meeting with Casey was a chance encounter. और she wanted his autograph. वो चाहती थी कि डैनी कैसी का उसको ऑटोग्राफ मिले, अ, उसके छोटे भाई के लिए। But, uh, neither of them had a paper और पेन। पर वो कहती है मेरे पास पेन पेपर नहीं था। Casey and Sophie started talking about the clothes at the Royce. और वो कहती है कि मैं और डैनी कैसी बात करने लगे कपड़ों के बारे में, क्योंकि शॉपिंग करते टाइम मिली है भाई वो। Uh, they decided to meet next week and Casey promise to give her an autograph. और वो कहती है कि कैसी ने मुझे बोला है कि अगले हफ्ते मिलो, मैं तुम्हें ऑटोग्राफ भी दूंगा। Geoff doesn't seem to believe her. Geoff कहता है भाई यार क्यों मजाक कर रही है, ये सब तुझे सपने में आया होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। She gives him details about his physical appearance to make her meeting sound realistic. और सोफी काफ़ी फिजिकल अपीयरेंस भी उसकी बताती है कि क्या पहना था उसने, कैसा वो दिख रहा था।
फिर क्या होता है आगे भाई, Geoff is finally convinced, Geoff मान जाता है कि चलो भाई मैंने मान लिया और मिली होगी भाई। तो फिर वो सारी बातें फादर को बताता है अपने। Her father's disbelief annoys her, उसके पापा कहते हैं चलो भाई ऐसा थोड़ी कुछ होता है। And she adds even more embellishments to her story to make it sound credible. वो और तड़के लगाती है अपनी स्टोरी सुनाने में ताकि सबको असली लगे। The father and Geoff start discussing about the abilities of Danny Casey और her father rubbishes Sophie's claims and warns her that one day she will land herself in trouble because of her wild stories. उसके पापा गुस्से में आ जाते हैं, कहते हैं ये ऐसे जंगली सपने देखते रहोगे तो किसी दिन तुम बहुत ज़्यादा ट्रबल में फंस जाओगे, सुधर जाओ। So Sophie then informs Geoff of her date with Danny Casey, but Geoff refuses to believe her. Sophie कहती है मैं तो डेट पे भी गई हूँ डैनी कैसी के साथ, पर कोई मानने से, मतलब सभी लोग मानने से इनकार कर देते हैं। अब मैच का डे होता है तो उसमें क्या होता है, सोफी, उसका छोटा भाई डेरेक और उसके जो फादर हैं वो मतलब मैच देखने जाते हैं। Sit down near the goal while Geoff as usual sits up higher with his friends. उसके जो बड़े भैया हैं वो अपने दोस्तों के साथ ऊपर बैठे हैं थोड़े से। यूनाइटेड की जो टीम है वो जीत जाती है डैनी कैसी की वजह से। और सोफी मीट्स जेंसी, सोफी अपनी फ्रेंड जेंसी से मिलती है and get surprised by the fact that Jancy knows about the meeting with Casey. और वो कहती है कि जेंसी को कैसे पता चला मेरी मीटिंग हुई है डैनी कैसी के साथ। So she gets angry with Geoff for blurting out her secret. वो अपने भाई पे गुस्सा करती है कि आपने ही बताया होगा उसको, वरना जेंसी को कैसे पता भाई। So Sophie is worried that if her father gets to know about this then she will be in trouble. और उसको दिक्कत हो जाती है कि भाई अगर उस मेरे पापा को पता चल गया तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। She is relieved to know that Jancy has no idea about the date. और जेंसी को कोई ऐसा आइडिया ही नहीं था, ठीक है। Sophie explains to Jancy, Sophie Jancy को बताती है ये मीटिंग जो हुई काफ़ी इंसिडेंटल थी, ठीक है, और मैं नहीं चाहती थी कि किसी को भी पता चले। और जेंसी कहती है कि सोफी टेंशन मत लो, कोई तुम्हारी बात किसी को नहीं बताने वाला। Sophie is now at the canal waiting for Danny Casey. Sophie canal के पास नहर के साइड में खड़ी होकर डैनी कैसी का वेट करती है। She has always imagined such a perfect date. उसने यही अपने सपनों में देखा था। While waiting she imagines Casey coming along the river. वो सपने देखने लगती है, खड़े खड़े इमेजिन करती है कि जो डैनी कैसी है वो रिवर के साइड से आ रहा है। She imagines her excitement and when after some time she does not see Casey she realises the reality. और वो वेट करने के बाद इतना ज़्यादा एक्साइटमेंट में होने के बाद जब देखती है कि कुछ असलियत में तो आया ही नहीं कोई, रियलिटी में तो कुछ डैनी कैसी नाम की चीज़ ही नहीं आई भाई वहाँ पे। So the thought of his not coming starts making her sad. और डैनी कैसी के ना आने पे सोफी काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाती है। Sophie gets miserable at the thought of explaining all this to her family. Sophie को काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है कि मैं अपनी फैमिली को कैसे बताऊंगी ये सब। Geoff would be disappointed, Geoff काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाएगा। अदर्स जो हैं वो भी इस पर डाउट करेंगे। She doesn't want to live with the burden of truth. और वो कहती है कि मैं तो जिंदा नहीं रह पाऊंगी ऐसे सच के साथ। Still she doesn't want to give up her dream. अभी भी वो नहीं चाहती कि उसका सपना खत्म हो।
Sophie once again dreams of meeting Casey at Roy's. Again उसको सपना आता है कि वो मिली है। She ask for an autograph, ठीक है, दोबारा से भाई वो ऑटोग्राफ मांगती है, बस पेन नहीं होता, उसका फिजिकल अपीयरेंस सब याद रह जाता है। और काफ़ी मतलब फिर क्या होता है, she keeps waiting in the arcade for a long time, वो वेट करती रहती है, remembering Casey's soft melodious voice and the shimmer of his eyes, और कैसी उसकी चमचमाती आंखें थी, उसकी सॉफ्ट वॉइस थी, वो सोफी सोचती है। As Casey was quite young, Danny Casey काफ़ी यंग थे, Sophie idolized him as her hero, और वो अपना हीरो समझती थी डैनी कैसी को। She saw him in a match, और वो उसको एक मैच में देखती है। In fact this was the only time she had seen him, और यही वो भाई पहली बार था जब उसने डैनी कैसी को देखा, इससे पहले सब सपने थे जो भी थे, ठीक है। तो इतना ही था भाई, तो सपने उसके सच नहीं हुए, मैच में ही उसको दिखता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।